नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel पे। तो दोस्तों, आज के वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि बकरी पालन के लिए लोन कैसे प्राप्त करें और उसके लिए गवर्नमेंट कितनी आपकी हेल्प करती है, सारी चीज़ें आपको मैं आज के वीडियो में पूरा क्लियर करके बताऊंगा। दोस्तों, सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ है वो आपका किसी भी बैंक में खाता होना बहुत ज़रूरी है। तो जिस भी बैंक में आपका खाता है वहाँ पे आप जाइए और अपना जो बिजनेस का जो आइडिया है बकरी पालन का, वो उस मैनेजर को, जहाँ भी बैंक मैनेजर है उनको आप बताइए। और अगर बैंक मैनेजर या फिर कोई सा भी लोन डिपार्टमेंट जो बैंक में है वो अगर आपकी बात सुनते हैं और अगर आपको यस बोलते हैं तो ही आगे की प्रोसेस करिए दोस्तों। उसके बाद दोस्तों, जो भी लोन डिपार्टमेंट है वहाँ पे जाइए और पता करिए कि इसके लिए क्या टर्म्स एंड कंडीशन है। ये सबसे पहले आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद अगर आप किसी योजना के थ्रू अगर बकरी पालन के लिए लोन लेना चाहते हो तो आपके जो ज़िले हैं, जहाँ भी आपका ज़िला लगता है वहाँ पे जाइए और जो भी योजना है, जैसे कि एक योजना है वित्तीय विकास निगम, इसमें आपको दोस्तों पचास हज़ार से दस लाख तक का बकरी पालन के लिए लोन मिलेगा। कोई सा भी अगर लोन लेने से पहले आप जो भी योजना है उसमें आपको कितनी सब्सिडी मिल रही है, ये सारी चीज़ें आप वहाँ पे क्लियर कर लें, उसके बाद ही आगे की प्रोसेस करें। उस डिपार्टमेंट में आपको दोस्तों एक फॉर्म मिलेगा, वो फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा। उसमें जो लिखा रहेगा, आपको पचास हज़ार के लिए लोन चाहिए या फिर एक दस लाख तक का लोन चाहिए, ये सारी चीज़ें बकरी पालन के लिए आपको कितना लोन चाहिए, ये सारी चीज़ें वहाँ पे आपको भरना पड़ेगी। अगर जैसा पचास हज़ार के लिए अगर लोन के लिए अप्लाई करते हो तो पचास हज़ार अगर उस फॉर्म में भरते हो तो वहाँ पे आपको लिखा रहेगा कि पचास हज़ार के लिए गवर्नमेंट की तरफ से कितना परसेंट सब्सिडी देती है। ये सारी चीज़ें आपको उस डिपार्टमेंट में आप पूछ सकते हो और सारी इंक्वायरी ले सकते हो वहाँ से आप। दोस्तों, अगर फॉर्म भरते समय आपने जैसे जिस बैंक से बात करी है, जिस बैंक मैनेजर से बात करी है कि आपको बकरी पालन के लिए लोन चाहिए, उस बैंक का खाता क्रमांक उस फॉर्म में भरना पड़ेगा। और उसके बाद ये जो आप वहाँ पे पूरा फॉर्म वगैरह सबमिट करोगे, पूरा जितने भी वो टर्म्स एंड कंडीशन वहाँ पे पढ़ लेना और जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो सारे डॉक्यूमेंट्स उसमें आपके जो फॉर्म है उसमें लगा के उनको सबमिट कर दीजिए। तो वो आपको सबमिट हो गया। उसके बाद ये सात दिन का वो जहाँ तक का मिनिमम सात दिन रहता है और मैक्सिमम एक महीने तक का रहता है। तो ये जो जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपका जिसने आपने भरा है बकरी पालन के लिए, तो वो आपके में जाएगा और वहाँ पे आपको एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट सबमिट करना पड़ेगा। इस प्रोजेक्ट रिपोर्ट में जैसे आपने चार लाख के लिए भरा है तो चार लाख के लिए पूरा प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनेगा। ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट रहेगा वो आपके जो ब्लॉक में जो भी अधिकारी है, पशु चिकित्सालय अधिकारी है, उनके द्वारा बनेगा। ये जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है वो जो आपके ब्लॉक में जो एनिमल डिपार्टमेंट के जो मेन हेड है उनके द्वारा बनेगा। उस प्रोजेक्ट रिपोर्ट को आप वहाँ से लाइए। प्रोजेक्ट रिपोर्ट में क्या रहेगा कि प्रोजेक्ट रिपोर्ट में ये सारी चीज़ें लिखी रहेगी कि आप कितने का लोन अगर लेते हो, जैसे चार लाख कर लेते हो तो उसके लिए आपको बाड़े के लिए कितना खर्चा लगेगा, बकरियों के लिए कितना खर्चा लगेगा, उसके चारे के लिए क्या खर्चा लगेगा, ये सारी चीज़ें वो जो डिपार्टमेंट है, एनिमल डिपार्टमेंट के जो मेन हेड है वो सारा बना के देंगे। उसके बाद ये सारे जो आप पूरा प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाओगे उसको आपको बैंक में सबमिट करना पड़ेगा। उसके बाद बैंक आपका जो फॉर्म रहेगा उसको मेन ब्रांच में पहुँचाएगा और वहाँ से दो से तीन महीने का प्रोसेस लगेगा। तो अगर आपके खाते में जल्दी अगर सब्सिडी आ जाती है तो बैंक फिर आपको पैसा जल्दी देगी और उसके बाद जो भी उनका प्रोसेस रहेगा दो महीने से तीन महीने उस जो भी रहेगा उसके बीच में आपको पैसा मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो अगर आपको और किस तरह का वीडियो चाहिए, ये सारी चीज़ें अगर आपको और जानना है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।